Welcome to my channel. Oh yeah.
So my dear friends, कैसा है मेरा यूट्यूब का फैमिली? बढ़िया हो सब। आज के इस वीडियो में मैं पैंट कट pajama जो होता है उसका कटिंग करने जा रहा हूं, जो कुर्ते के साथ पहना जाता है। ये पैंट की तरह ही होता है, इसलिए इसको पैंट कट pajama भी बोल सकते हैं आप, ठीक है, और पैंट स्टाइल pajama भी बोल सकते हैं। तो उसी का कटिंग करने जा रहा हूं। सबसे पहले मैं आपको इसके साइज से रूबरू करा देता हूं, क्लियर। अब यहां पर एल स्केल को जो है वो किनारे पर एकदम 90 डिग्री के ऊपर इस तरह से रख लेना है और ऊपर एक सबसे पहले 90 डिग्री का जो लाइन है सबसे पहले वो लगेगा, क्लियर। इसके बाद सेम यहां से ये डाउन होगा एक इंच, क्योंकि उसका थोड़ा सा पेट है इसलिए मुझे एक इंच यहां से डाउन करना पड़ेगा। अब इसकी लंबाई का निशान सबसे पहले लगेगा, तो यहां से लंबाई जो है एक इंच मेजरमेंट टेप को ऊपर जाने देना है क्योंकि ऊपर हमारा बेल्ट आ जाएगा। और यहां से हमने इसका लंबाई का निशान लगाना है सैंतीस इंच, ठीक है। और नीचे तीन इंच कपड़ा छोड़ना पड़ेगा क्योंकि नीचे हमारा जो है वो कपड़ा फोल्ड होगा, यानी कि तुरपाई होगा नीचे। और यहां से इसका जो क्रॉच लेंथ है वो है साढ़े दस इंच, ठीक है। तो यहां पर साढ़े दस इंच के ऊपर इस तरह से एक निशान आ जाएगा। और इन सीम का जो निशान है वो भी मैं आपको चेक करके बता देता हूं। तो ये इन सीम का निशान जो है ये इस तरह से आ जाएगा, क्लियर। अब यहां से हमारा छत्तीस और साढ़े दस, छत्तीस, और यहां पे इन सीम का निशान भी मैं आपको चेक करके बता देता हूं। ये देखिए, ये यहां से हमारा साढ़े पच्चीस इंच आ रहा है, क्लियर। तो अगर आपने साइज लेते समय उसका इन सीम का निशान, इन सीम का जो साइज है वो अगर आप लेंगे तो आपका क्रॉच लेंथ जो है वो ऑटोमेटिकली निकल जाएगा, क्लियर क्लियर। अब हमारा यहां से ये जो इन सीम है इसका सेंटर पॉइंट का निशान लगाना है। तो साढ़े पच्चीस का जो सेंटर आ जाता है वो है हमारा पौने तेरह इंच, ठीक है। ये पौने तेरह इंच के ऊपर हमारा निशान आ जाएगा। अब यहां से ढाई इंच ऊपर हमने इस तरह से एक निशान लगाना है, ये हमारा नी पॉइंट आ जाएगा, क्लियर। ये यहां से हमारा ये देखिए, ये यहां से 90 डिग्री का लाइन जो है ये हमारा इस तरह से लग जाएगा। और ये जो नी पॉइंट है हमारा, यहां पर भी इस तरह से 90 डिग्री का पॉइंट ही लगेगा, लाइन लगेगा। और बॉटम पर कभी भी जो लाइन है ये 90 डिग्री का नहीं लगता है, ये अप्रोक्सीमेटली 3 सूत जो है यहां से नीचे करते हुए आपने एल स्केल को इस तरह से घुमाना है। क्लियर? ये यहां से इस तरह से तिरछा होगा। अगेन यहां से भी लास्ट लाइन हमारी उसी तरह तिरछी ही जाएगी। क्लियर? ये पॉइंट जो है ये मैंने मार्क कर लिए हैं। और यहां पर, यहां पे ये जो हमारा साइड जो है, यहां इतना फैब्रिक जो है हमने छोड़ देना है। मैं आपको अभी निशान लगा के ये चीज समझाता हूं। ये देखिए, ये यहां से हमने इतना फैब्रिक जो है ये छोड़ देना है। ये हमारा जो ये जो ब्लॉक बनाया है मैंने, यहां पर हमारा, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, यहां पे ऐसे निशान लगा के ना, ये हमारा पॉकेट का बन जाएगा। क्लियर? जो साइड पॉकेट है। और ये जो थोड़ा एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा है, मैंने आपको बताया है पॉकेट के ऊपर अब जिप लग रही है, तो ये जो फैब्रिक है अंदर जो है वो फोल्ड हो जाएगा, यहां पर उसका रोल शुरू हो जाएगा। यानी कि हमारा जो मार्किंग है कटिंग का वो यहां से शुरू करेंगे। ठीक है, अब हमारा सबसे पहला जो पॉइंट है वो यही लगेगा। ये पॉइंट है हमारा, अ, साढ़े बारह इंच। तो यहां से हमारा ये जो है ये साढ़े बारह इंच के ऊपर इस तरह से निशान जो है ये आ जाएगा। अब ये साढ़े बारह पे किस तरह से आया है, ये हमारा जितना हिप होता है उसका चौथा हिस्सा कर लेना है और उसमें ढाई इंच प्लस कर लेना है। ठीक है, तो ये साढ़े बारह के आसपास बैठ जाएगा। अब यहां से हमने डेढ़ इंच अंदर जिपर फ्लाई के लिए आना है और सवा छह इंच ये हमारा सेंटर पॉइंट निकल जाएगा। ठीक है, इस टोटी लाइन का सेंटर ये हमारा जिपर फ्लाई। अब यहां से किनारे तक आप चेक कर लीजिए कितना है, तो ये है साढ़े सात इंच। अब यहां से भी हमने साढ़े सात इंच के ऊपर निशान लगाना है और यहां पर भी हमने साढ़े सात इंच के ऊपर ही निशान लगाना है और एक निशान हमारा किनारे से साढ़े सात इंच के ऊपर इस तरह से आ जाएगा। अगर आप चाहें तो मैं आपको यहां पे लाइन जो है वो इस तरह से लगा के बता देता हूं। ये देखिए, ये यहां से इस तरह से लाइन जो है ये लग जाएगा हमारा।
ये रहा। क्लियर? अब नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, जितना हमारा बॉटम है, बॉटम है हमारा चौदह इंच, चौदह का आधा कर लेना है सात, और सात का आधा करना है साढ़े तीन। तो सेंटर लाइन से साढ़े तीन आगे इस तरफ चले जाना है और आधा सामने इस तरफ आ जाना है। क्लियर? ये जो आ, मैं आ, कटिंग कर रहा हूं, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। ये पैंट कट pajama है, ये पूरा पैंट की तरह ही होता है, ठीक है। इसमें हम इधर उधर नहीं जा सकते, जो है शेप को नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि इसका जो पहनने के बाद वो आदमी फैब्रिक से पहचान सकता है, अदरवाइज देखने से लुक वाइज नहीं पहचान सकता कि ये pajama पहना हुआ है या पैंट पहना हुआ है। क्लियर? क्योंकि इसी टाइप का चलता है, यंगस्टर इस पैंट कट पजामे को ही पसंद करते हैं। अब हमारा यहां से ये जो हमारा पॉइंट है, यहां से बॉटम को टच करते हुए हमने इस तरह से शेप पट्टी की हेल्प के साथ जो है मार्क कर देना है। और अप्रोक्सीमेटली नीचे वाला जो लाइन होता है एक डेढ़ सूत बाहर की तरफ निकलेगा। क्लियर? अब शेप पट्टी को हमने इस तरफ घुमा लेना है और इसी साइड से ही इस तरफ निशान लगाना है। क्लियर? यहां से बॉटम को टच करते हुए ये हमारा निशान जो है वो इस तरह से लग जाएगा। अगेन नीचे वाला लाइन सीधा नहीं जाता है, ये अप्रोक्सीमेटली एक डेढ़ सूत बाहर की तरफ निकलेगा। क्लियर? अब यहां पर ये जो हमारा निशान है, यहां से हमने जो जिपर फ्लाई का लगाया था किनारे तक चेक कर लो कितना आ रहा है, यह आ रहा है हमारा सवा बारह इंच। यहां पर भी हमने इस तरह से सवा बारह इंच के ऊपर इस तरह से निशान लगा लेना है। क्लियर? अब ये जो हमारा पॉइंट है, यहां से हमने कमर का निशान लगाना है। तो कमर का निशान जो है ये देखिए, ये हमारा अप्रोक्सीमेटली आधा इंच अंदर की तरफ आने के बाद इस लाइन के ऊपर, ये जो मैंने लाइन लगाया हुआ था, इस लाइन के ऊपर ऑटोमेटिकली बैठ गया है। यानी कि कमर है इसका साढ़े अठतीस इंच, साढ़े अठतीस का चौथा हिस्सा हो जाता है साढ़े नौ और एक सूत, और इसमें एक इंच हमारा प्लस होगा जो सिलाई का मार्जिन चला जाएगा अंदर। तो ये देखिए साढ़े दस और एक सूत के ऊपर निशान जो है ये ऑटोमेटिकली बैठ गया है। क्लियर? अब इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ हमने मिलाना है। अगेन ज्यादा गहराई में शेप कभी नहीं देना है, हल्का सा शेप देना है आपने। यहां से ये जो आपका शेप पट्टी होता है, ये नीचे से नौ इंच आपने इस तरह से ये मार्क लगे होते हैं, इसके ऊपर रख के आपने इस तरह से मिला देना है। ये हमारा जो फ्रंट का जो है वो मार्किंग लगभग कंप्लीट हो चुका है। मेरे भाई बंधुओं से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ सीखने को मिला है मेरे भाई, तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और हाँ बेल को दबाना मत भूलना, क्योंकि बेल को दबा के सिलेक्ट ऑल करेंगे तभी जब मैं कोई नया वीडियो डालूंगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, अदरवाइज आपको नोटिफिकेशन नहीं पता चलेगा जब भी मैं नया वीडियो डालूंगा। तो अगर आपको सीखना है, आप सीखने वाले हो, तो मेरे भाई किसी एक के साथ जुड़ जाओ, जिसका आपको अच्छा लग रहा है आप उसके साथ जुड़ जाओ, और सीखने वाले जो हैं वो सीख रहे हैं। एनीवे, अब हमारा यहाँ पे जो है हल्का सा शेप हमने जरूर देना है यहां पर ऊपर कमर पर, क्योंकि जो ऊपर का पॉइंट है यहां पर जब बेल्ट लगेगा तो पहनने के बाद जब पेट का थोड़ा सा प्रेशर पड़ता है ना, तो यहां से जो है हल्का सा फोल्ड दिखना शुरू हो जाता है बेल्ट के नीचे, ठीक है। तो अगर आप इस तरह से शेप देके ये पार्ट कटिंग कर देंगे तो पहनने के बाद उसका जब पेट का प्रेशर पड़ेगा भी तब भी जो फ्रंट है वो साफ ही दिखेगा। तो ये मार्किंग कंप्लीट हो गया फ्रंट का। अब मैं इसका कटिंग करूंगा, तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, और उसके बाद बैक का किस तरह से कटिंग करेंगे वो भी मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। सो my dear, ये मैंने जो बैक का कपड़ा है उसको प्लेस कर दिया है बैक का कटिंग करने के लिए। अब यहां पर हमने जो फ्रंट कटिंग किया है उसको पहले हम प्लेस करेंगे। यहां से ये जो हमारा किनारा है इस तरफ लेके जाएंगे और यहां किनारे के साथ इस तरह से मिला दिया जाएगा। और ये जो हमारा फ्रंट है यहां पर इसको हमने अगेन उसी तरह चेक करना है। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं अभी कि इसका जो पहनने के बाद क्रीज है, क्योंकि ये पैंट कट है और आजकल यही चल रहा है कुर्ता के साथ या कमीज के साथ, यो क्योंकि नीचे पहनने के लिए तीन चार चीजें ही होती हैं। या तो आप कुर्ते के साथ नीचे सलवार पहन सकते हैं, या पजामी पहन सकते हैं, या पैंट कट पजामा, या सिंपल पजामा, या फिर आप धोती पहन सकते हैं। तो ये अपने अपने कल्चर के हिसाब से जो है ये सबका पहनने का तरीका होता है। ये जो है ये Punjabi style pant cut pajama भी आप बोल सकते हैं। तो उसी का जो है शेप का ध्यान रखना है, क्रीज इसका भी सेंटर में ही आना चाहिए पहनने के बाद। उसके लिए क्या करना है, हमने जो हमने फ्रंट रखा है और जिनका क्रीज सेंटर में नहीं आ रहा वो तो इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि पैंट कट पजामा है या पैंट है, क्रीज हमारा अगर अंदर की तरफ घूम रहा है तो मेरे भाई ये वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा विदाउट स्किप किए हुए, आपकी ये प्रॉब्लम जो है एकदम सॉल्व हो जाएगा। क्लियर? ये जो है हमारा फ्रंट इसको चेक करना है हमने किनारे के साथ, क्योंकि इसको भी 90 डिग्री के एंगल के ऊपर सीधा रखने की पूरी जरूरत है, नहीं तो कपड़ा जो है अंदर की तरफ खिंच मारेगा। यहां से हमने चेक करना है किनारे तक कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है हमारा 7 इंच। अब यहां से भी हमने चेक करना है कितना है, तो ये आ रहा है 7 इंच। हल्का सा केवल फर्क है, मैं आपको यहां से थोड़ा सेटिंग करके दे देता हूं, ठीक है, क्लियर हो गया। जब तक आपका ये लाइन यहां से और बॉटम से आपका इक्वल जो है वो नहीं आए तब तक आप मार्किंग शुरू मत करना। ऐसे नहीं अंदाजे से ऐसे रखा और निशान लगा दिए, फिर बाद में सोचते रह जाओगे कि यार मैंने कटिंग तो अच्छी की थी, अब ये कहां पे फर्क पड़ गया। आप बनाने वाले के ऊपर नुक्स निकालने लग जाओगे। तो ज्यादा बेटर है आप कटिंग के दौरान इन चीजों का ध्यान जरूर रखें। दूसरा मेथड है इसको चेक करने का, ये जो आपका एल स्केल होता है इसको आप किनारे पर ले जाएं। यहां पर किनारे पर इस तरह से ले जाते हुए ये लाइन चेक कीजिए कि क्या ये लाइन हमारा 90 डिग्री पे आ रहा है, ठीक है। तो ये देखिए, जब आप इस चीज को चेक कर लेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपका 90 डिग्री पे आ जाएगा। हमने मेरा मकसद जो है वो ये बताना कि जब हमने फ्रंट को 90 डिग्री के एंगल के साथ प्रॉपर जब लाइन लगा के कटिंग किया था तो बैक के टाइम पर भी हमने इस चीज का ध्यान जरूर रखना है 100%, नहीं तो बनने के बाद फॉल में कपड़े की गड़बड़ हो जाएगी। अब इस लाइन को हमने इस तरह से आगे बढ़ा देना है और ये जो आपका नी पॉइंट है यहां पर भी इस पॉइंट को हमने आगे बढ़ाना है और बॉटम का लाइन भी हमारा इस तरह से आगे बढ़ जाएगा और ऊपर कमर के ऊपर भी हमने इसी तरह से लाइन जो है किनारे पर रखते हुए यहां पर फ्रंट का किनारा चेक कर लेना है और इस तरह से 90 डिग्री का लाइन जो है हमारा लग जाएगा। क्लियर। अब यहां पर ये जो हमने ये जो एक लाइन लगाया था, यहां से 3 सूत नीचे एक लाइन और लगेगा और एक लाइन हमारा इस तरह से टेढ़ा जाएगा, ठीक है। सबसे पहले हमारा जो निशान लगेगा वो लगेगा हमारा थाई का। थाई है हमारा 24.5 इंच, तो 24.5 का आधा हो गया हमारा 12.25 इंच, तो इसमें हमने 2.5 इंच प्लस करना है, ठीक है। 2.5 इंच प्लस करना है, वो मीडियम फिट चाहिए, अगर ज्यादा फिटिंग में चाहिए तो 2 इंच कर लो, तो 2.5 इंच मीडियम फिट ओके है, ठीक है। तो यहां पे हमारा 24.5 का 12.25, 12.25 का हो गया 13.25, 14.25 और आधा इंच और प्लस किया तो 0.75। तो 0.75 इंच के ऊपर हमारा ये जो निशान है यहां से इस तरह से लग जाएगा। क्लियर। ये पॉइंट जो है हमारा यहां से 0.75 का निशान लगा लीजिए और यहां से नीचे से बॉटम से हमें 1.5 इंच जो है वो बाहर निकालना है। इसको हमने अगेन ये जो हमारा शेप पट्टी होता है इसकी हेल्प के साथ इस तरह से यूं करके मिला देना है। क्लियर? ये हमारा एक डेढ़ सूत जो है वो बाहर की तरफ निकल जाएगा और यहां से हमने नी पॉइंट तक जो है ये एक्स्ट्रा फैब्रिक थोड़ा सा जरूर रखना है, ताकि उसको अगर थोड़ा कल को लूज करवाना पड़ जाए तो ये आपके पास ऑप्शन जरूर होनी चाहिए। अब अगेन उसी तरह से ये जो आपका नी पॉइंट है, ये जो नी का सेंटर पॉइंट है और ये मेजरमेंट टेप के ये जो हमारा होल है, ये जो मेटल लगा होता है इस साइड और ये जो होल है, इस होल को हमने नी पॉइंट के सेंटर के ऊपर इस तरह से रख देना है। ठीक है, और ऐसे अंगूठे से दबाते हुए ये जो आपका अंदर वाला लाइन है, क्योंकि ये तो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा है ना, ठीक है, जो पॉकेट के लिए अंदर मैंने बताया था बोन में जाएगा। अब ये जो हमारा पॉइंट है यहां तक आपने चेक करना है कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है हमारा बाईस इंच और डेढ़ सूत लगभग। और हमने मेजरमेंट टेप को इस तरह से घुमा लेना है और ये जो फ्रंट का कोना होता है यहां तक आपने इस तरह से मिलाते हुए, ठीक है, ये हमारा निशान जो है इस तरह से लग जाएगा। जितना यहां से यहां तक आया है उतना ही हमने यहां से यहां तक निशान लगाना है, लेकिन इसमें हमने दो सूत ऐड और करने हैं। अभी ये यहां पर दो सूत ऐड और हो जाएंगे। अब ये क्यों हो जाएंगे? क्योंकि जब फ्रंट का कटिंग होता है तो हम केवल और केवल पौना इंच डाउन करते हैं, तो इसका हमने डाउन किया था एक इंच, क्योंकि इसका टमी था, इसका पेट था। तो दो सूत जो हमने फ्रंट पे ज्यादा कटिंग किया है वो दो सूत बैक पर ऐड जरूर करने हैं आपने। उससे क्या है कि जो मोटा आदमी होता है, थोड़ा सॉरी मोटा बोलने के लिए, जिसका पेट जो बड़ा होता है वो वो जब pajama पहनता है ना या पैंट पहनता है तो फ्रंट से नीचे होती है पैंट और बैक से ऊपर उठा के रखता है, क्योंकि अगर वो पेट के ऊपर पहनेगा भी ना तो भी वो खिसक के नीचे आ जाएगी या फिर उसको गैलस लगानी पड़ेगी। ठीक है, तो ज्यादा बेटर क्या है, थोड़ा डाउन रखें फ्रंट का और बैक ऊपर रखें, वो पूछ लें आप उनसे। और दो सूत जैसे मैंने यहां पे कम किया था, दो सूत ऊपर, इससे क्या है कि जो इसका सीट का साइज है उसमें गड़बड़ नहीं होगा। क्लियर? अब हमारा यहां से इस पॉइंट को, ये जो कमर वाला पॉइंट है, इसके साथ हमने इस तरह से मिला देना है। मैं कोशिश करूंगा इस वीडियो के बाद जो है वो इसको सिलाई का किस तरह से सिलाई करना है उसका वीडियो डालने की मैं कोशिश करूंगा। अभी थोड़ा सा मेरे को जो मेरा वर्कशॉप है जहां पे काम कारीगर बैठते हैं वो थोड़ा सा अभी देखते हैं वहां पे अगर सेटिंग हो गया तो वीडियो बनाने वाला। ठीक है, अब ये जो हमारा कटिंग हुआ है, है ना, हमने यहां से निशान जो है ये लिया था। अब निशान हमने यहीं से लेना है, यानी कि आधा इंच हमने इसको बाहर की तरफ ही निकालना है। और यहां पर हल्का सा आप इस तरह से निशान जो है एक उठा लीजिए, ठीक है। फ्रंट के हिसाब से ये जो निशान है ये आप यहाँ पे हल्का सा उठा लीजिए और इसको आप इधर कर दीजिए और शेप पट्टी की हेल्प के साथ इस तरह से हल्का सा ऊपर की तरफ शेप पट्टी को खिसकाते हुए ये जो पॉइंट है आपका इस तरह से मिला दिया जाएगा। क्लियर हो गया। यहां से कमर है हमारा साढ़े अठतीस, साढ़े नौ और एक सूत, साढ़े दस और एक सूत, एक इंच का हमारा बैक साइड के ऊपर प्लेट आएगा हिप के ऊपर। अगेन पैंट की तरह ही यहां पर सवा दो इंच का मार्जिन जो है ये जरूर रखें ताकि उसको अगर लूज करवाना पड़ जाए तो उसके लिए। अब यहां से साढ़े तीन इंच ऊपर एक निशान लगेगा, ठीक है, यहां से साढ़े तीन इंच ऊपर एक निशान लगेगा। फ्रंट पल्ला हमने चेक करना है कितना है, तो यह है हमारा ग्यारह इंच से एक सूत कम, ग्यारह इंच से एक सूत कम, दस से एक इंच एक सूत कम। और यहां पर हमने नीचे वाली जो लाइन है उसको इस तरह से रखते हुए हमने साढ़े तीन जो ऊपर निशान लगाया है उसी के ऊपर हमने इस तरह से मेजरमेंट टेप रखना है। और यहां से हमारा जो पॉइंट है हिप का वो आ जाएगा हमारा 21 इंच के ऊपर, ठीक है। अब ये 21 इंच के ऊपर क्यों आया है वो आप ध्यान से समझें। हमारा हिप है साढ़े चालीस इंच, ठीक है, साढ़े चालीस का इस्तेमाल हमारा यहां होगा, इसको नीचे करने में इधर यूज होगा। जब सिलाई आएगा सीट का, वो हमेशा जितना राउंड हिप होता है उसमें डेढ़ इंच प्लस करके फिर निशान लगाना है। जैसे इसका हिप है साढ़े चालीस, उसमें डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो बतालीस, ठीक है, उसका आधा कर लिया इक्कीस, तो इक्कीस के ऊपर मैंने ये जो पॉइंट है ये मार्क कर लिया। आप एक आध सूत ज्यादा रखें, कम मत रखें, ठीक है, नहीं तो उसको बैठते टाइम थोड़ा टाइट लगेगा, तो ज्यादा बेटर है आप हल्का सा अगर और एक सूत बढ़ा दें तो कोई दिक्कत नहीं आएगा। ये हमारा इस तरह से निशान जो है ये लग जाएंगे। अगेन ये जो शेप है फ्रेंच कर्व की हेल्प के साथ मैं इसको लगाता हूं तो बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। ये टेलरिंग मटेरियल वाली शॉप से मिल जाता है, ये आप भी अपने लिए ले लें, ये काफी हेल्पफुल होता है और बहुत नीट काम आता है इससे। फ्री हैंड कई बार नहीं लग पाती एक्यूरेसी के साथ से, ठीक है। तो ये जो है हमारा सिलाई का निशान आ गया और ये हमारा कटिंग का निशान आ गया। क्लियर। यहां से आधा इंच और जो है वो ऊपर की तरफ रखना है। वो, वो क्यों रखना है वो भी ध्यान से समझो।
मेरे वीडियो के ऊपर आने का फायदा तभी है जब आप वीडियो को बिना स्किप करे देखें और अच्छे से समझें, क्योंकि मैं सिखाने में कोई कमी नहीं रहने देता हूं। अगर आपको लगता है कहीं कमी रहती है आप कमेंट में लिखें, मैं उस पॉइंट को फिर से क्लियर करूंगा किसी और वीडियो में। तो यहां पर हमने एक्स्ट्रा क्यों रखना है, क्योंकि pajama जब इस तरफ से सिलाई हो जाएगा, पहले इधर से ही होता है, ठीक है, जब हम इस तरफ से सिलाई करने लगेंगे तो पजामे को पकड़ के इस तरह से ऊपर उठा लेना है, ठीक है। और यहां पर चेक करना है नीचे कि नीचे यहां पे कोई फॉल तो नहीं आ रहा, कोई झोल तो नहीं आ रहा। अगर आ रहा है तो कपड़े को इस तरह से, मेरी फिंगर्स की तरफ देखो, इस तरह से आप आगे पीछे करके दोनों पल्लों को सेट कर लीजिए। जहां पर ये झोल आपका खत्म हो जाए नीचे वाले फॉल के ऊपर, वहीं पे आप पकड़ के इसको मशीन के पैर के नीचे रख के सिलाई कर देना, किसी तरह का दिक्कत नहीं आएगा। बाद में जो एक्स्ट्रा है वो आप कटिंग करना चाहें तो काट सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे पाइपिंग लगाता हूं ताकि अंदर से भी जो है वो नीट लगे और धागे ना निकले। तो मैं रेव जो है इस तरह से रेव, अ, कपड़े की मैं पाइपिंग निकाल के वो लगाता हूं, ताकि जब अंदर के पोर्शन से आदमी जब पहनने लगता है तो अंदर से भी जो है धागे दुगे निकले ना लगे, एकदम सफाई लगे। एनीवे, तो ये जो है पैंट कट pajama, उसका जो, अ, मार्किंग है वो कंप्लीट हो चुका है। अब मैं केवल और केवल इसका कटिंग करूंगा। तो मेरे भाई बंधुओं से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो कर दीजिए मेरे भाई, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, आपका ही फायदा होगा क्योंकि इस, इसी तरह के वीडियो इस चैनल के ऊपर आते रहेंगे। और जो बेल आइकॉन है उसको दबा के सिलेक्ट ऑल कर लेना, उससे क्या है कि जब भी नया वीडियो पड़ेगा आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, अदरवाइज नोटिफिकेशन नहीं आएगा चाहे चैनल सब्सक्राइब कर रखा हो। तो ठीक है, फिर मिलते हैं बहुत जल्द किसी अगले नए वीडियो में, तब तक दीजिए मुझे इजाजत।